आवला एक चमतकारी फल है यानि की इस छोटे से फल में ऐसे चमतकारी गुड़ है जो सरीर के लिए वेहत गुड़कारी है यह ना सिर्फ हमारे सरीर की इम्म्यूनिटी बढ़ाता है बलकि कई बिमारियों को जड़ से भी खत्म करता है आवला में विटामिन C, विटामिन A, B कॉंपलक्स, पोटेसियम, कैलसियम, मैगनेसियम, आईरन, कार्वोहाइट्रेट, फाइवर और डायूरेटिक एसेड होता है शायद यही वज़ा है कि आवला को सो रोगों की एक दवा मानी जाती है सायद इसलिए ही आवला की तूलना अम्रित से की गई है इस बात में कोई सक नहीं है कि आवला एक वंडर फूड है इस छोटे से फल में ऐसे गुड है जो सरीर के लिए वेहत फाइदे मन्द है आवला में मवजूद गुड सरीर की इम्म्यूनिटी बढ़ाते हैं और साथ ही कई बिमारियों को जड़ से भी खत्म करता है नमबर एक आवला डाइविटीज से परिसान लोगों के लिए किसी अम्रित से कम नहीं है दरसल आवले में क्रोमियम तत्तों पाये जाते हैं जो इंसुलीन हार्मोन्स को मजबूत कर खोन में सुगर लेवल को कांट्रोल करते हैं अगर आपको डाइविटीज है तो आवले की रस में शहत मिलाकर पीने से बहुत आराम मिलेगा नमबर दो आवले में मौजूद क्रोमियम वीटा ब्लॉकर के प्रिभाव को कम करते हैं इससे आपका दिल मजबूत और हल्दी बनता है यही नहीं आवला खराब कोलेस्टराल को खत्म कर अच्छे कोलेस्टराल को बनाने में मदद कर सकता है नमबर तीन, खाने को पचाने में आवला बहुत मदद कार है इसे खाने से गफच, खटी टकार और गैस की समस्या से मुक्ती मिलती है यहीं वज़ा है आवले को किसी ना किसी रूप में आपको अपने भोजन में सामिल करना चाहिए आप आवले की टट्मी, मुरबबा, अटार, जूस या जोड के रूप में भी इसे अपनी डाइट का हिस्सा बना सकते हैं नमबर चार, आवला सरीर के मेटाबॉलिस्म को मजबूत बनाता है जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है नमबर पांच, आवले में बैक्टिरिया और फंगल इंफ्रक्शन से लड़ने की ताकत होती है इसे खाने से हमारे सरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है जिससे हम बिमारियों से दूर रहते हैं यही नहीं आवला सरीर में मौजूद टॉप्सन यानी की जहरी लेपदार्थों को बाहर निकाल देता है आवला खाने से सर्दी जुकाम, अलसर और पेट की इंफ्रक्शन से मुक्ती मिलती है आवला खाने से हटीयों को ताकत मिलती है और वे मजबूत बनती है आवले में भरपूर मात्रा में कैलसियम होता है और इसे खाने से और्ष्ट्रियोपोरोसिस, अर्थराइटिस और जोडों की दर्द से अराम मिलता है आवले का रस आँखों के लिए गुड़कारी है या आँखों की रोस्नी बढ़ाता है यही नहीं जिन्हें मोतिया गृंद, कलर ब्लाइडनेस या कम दिखाए देता है उन्हें आवले का रस पीना चाहिए आवले में ऐसे तत्व मौझूद होते हैं जो दिमाग को ठंड़क प्रदान करते हैं आवला खाने से चंसन में अराम मिलता है और नींद भी अच्छी आती है महिलाओं को पीरियट्स में कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जिनमें आने में पीरियट्स साइकल पेट वा कमर में तर्द जारा ब्लीडिंग सामिल है आवला खाना वेहत फाइदे मन्द है अगर रोजाना आवला खाया जाए तो आवले में मौझूद विट पन के सिकायत है तो उसे रोजाना आवला खाना चाहिए